हेलो दोस्तों, Bollywood shorts में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपको एक फैंटेसी मिस्ट्री और ड्रामा फिल्म दिखाऊंगा जिसका नाम है लैम्ब। movie की स्टार्टिंग में एक स्नो स्टॉर्म दिखाते हैं और कुछ घोड़े जो एक अननोन क्रिएचर से डर रहे हैं। फिर ये क्रिएचर पास के एक बान में आता है और शिप्स को जगा देता है। एक कपल जिसका बच्चा नहीं है, हस्बैंड का नाम Ingvar है और वाइफ का नाम है María। दोनों Iceland में पहाड़ों में रहते हैं। वो दोनों काफी शांत जीवन जी रहे हैं और शिप्स की देखभाल करते हैं, खेती करते हैं, अपने लिए सब्जियां उगाते हैं। वो जगह बाकी दुनिया से बहुत दूर और शांत है, इसलिए ये कपल ज्यादातर समय एक दूसरे के साथ बिताते हैं या फिर घर का काम करके समय बिताते हैं। एक शाम जब María अपने शिप्स को मार्क कर रही थी ताकि उनको पता रहे कि उनके पास कितनी शिप्स हैं, वो देखती है कि पिछले साल से उसके पास इस साल ज्यादा शिप्स हैं, लेकिन Ingvar शिप्स के झुंड को बढ़ाने में इंटरेस्टेड नहीं है क्योंकि उन्हें उस पर ज्यादा पैसे खर्च करने की जरूरत पड़ेगी। काम के बारे में बात करते समय María बताती है कि ट्रैक्टर फिर से खराब होने लगा है। इसके लिए Ingvar कहता है कि फसल लगाने से ठीक पहले इसे ठीक करना पड़ेगा। वो दोनों एक अजीब चीज देखते हैं जब एक शिप बच्चे को जन्म देती है, लेकिन वो बच्चा हाइब्रिड बच्चा होता है जिसका आधा शरीर इंसान और आधा शरीर शिप का होता है। जब María देखती है कि ये बच्चा ज्यादा इंसान लग रहा है तो वो उसे घर पर ले आती है और दोनों इस बच्चे की देखभाल करने लगते हैं क्योंकि उनका कोई बच्चा नहीं था, और इसका नाम एडा रख देते हैं। Ingvar एडा के लिए बेबी कार्ट लाता है और कार्ट को बेडरूम में रख देता है ताकि María हमेशा बच्चे के पास रह सके। वो दोनों बच्चे को अपनी फैमिली का हिस्सा मान चुके थे, इसलिए जब एडा की बायोलॉजिकल माँ जो एक शिप है तो वो दोनों एडा को उसे वापस नहीं करते। Ingvar देखता है कि María एडा को अपने बच्चे की तरह प्यार करती है, जिससे Ingvar दुखी हो जाता है और अकेले में जाकर रोता है क्योंकि उनके पास अपना बच्चा नहीं है। वो María से अपना दुख छुपाता है क्योंकि María को दुखी नहीं करना चाहता था। जब Ingvar ट्रैक्टर ठीक कर रहा होता है तब उसका कुत्ता उसका ध्यान एक अजीब सी चीज की तरफ दिलाता है, लेकिन वो समझ नहीं पाता है कि वो अजीब चीज क्या है। वक्त ऐसे ही बीतता रहता है और एडा की बायोलॉजिकल माँ अपने बच्चे के लिए बार बार घर के बाहर आती है, लेकिन María उसे भगा देती है और एडा ये सब देखती रहती है। एक दिन सुबह María खेत में काम करने के लिए निकलती है। Ingvar एडा की देखभाल करता है। फिर वो एडा को सुलाकर काम के लिए बाहर चला जाता है, लेकिन वो गलती से दरवाजा खुला छोड़ देता है। जब दोनों घर पर वापस आते हैं तो María एडा के बारे में पूछती है। Ingvar कहता है कि वो काम पर जाने से पहले एडा को नींद में छोड़ के गया था। María चेक करने जाती है लेकिन बेडरूम में एडा नहीं दिखाई देती। वो पूरे घर में ढूंढते हैं और देखते हैं कि एडा घर पर नहीं है। María बहुत टेंशन में आ जाती है, लेकिन Ingvar कहता है कि वो एडा को जल्दी ही ढूंढ लेगा। वो दोनों पूरे एरिया में ढूंढते हैं लेकिन एडा नहीं मिलती। जब वो निराश होकर घर वापस आ ही रहे थे तभी María को शिप की आवाज सुनाई देती है और वो दौड़कर वहां जाती है और देखती है कि एडा अपनी माँ के साथ सो रही है। जल्दी से वो एडा को शिप से ले लेते हैं और ठंड से बचाने के लिए एडा को अपने कपड़े दे देते हैं। जब वो घर की तरफ आ रहे थे तो उनकी माँ उनके पीछे पीछे आ रही थी, लेकिन María उसे हटा देती है। एडा को घर पर लाने के बाद उसे सुलाकर दोनों राहत की सांस लेते हैं, ये जानकर कि उनकी बेटी अब सेफ है। एडा उनकी जिंदगी का एक इम्पोर्टेंट पार्ट बन चुकी है। अब María उसके बिना बिल्कुल भी अकेला नहीं रह पाती। María एडा के साथ बहुत वक्त बिताती है। रात में María को शिप्स के सपने आते थे और वो सोचती है कि शिप्स एडा को उनके पास से ले जाएगी। वो एडा के बारे में सोचकर बहुत टेंशन में आ जाती है और एक प्लान सोचती है। एडा और Ingvar को नींद में देखकर María घर से बाहर निकलती है और एडा की माँ को गोली मार देती है।
मारिया शिप को जमीन के नीचे दफना देती है और ये सब पीटर, जो Ingvar का भाई है, चुपके से देख लेता है। रात में पीटर बान में सोया था, इसलिए उसने वहां इंसान और शिप का एक हाइब्रिड देखा, लेकिन पीटर को लगा कि शायद ये कोई सपना होगा क्योंकि हाइब्रिड वहां से जल्दी चला जाता है। अगली सुबह पीटर Ingvar से मिलता है और Ingvar अपने भाई को बहुत दिनों बाद देखकर बहुत खुश होता है। Ingvar पीटर को बाहर ले जाता है और मारिया को ब्रेकफास्ट बनाने के लिए कहता है। जब वो सब डाइनिंग टेबल पर बैठे हैं तो एडा वहां आती है, जो कि अब थोड़ी बड़ी हो गई है, और मारिया उससे पीटर को इंट्रोड्यूस करवाती है। पीटर एडा को देखकर थोड़ा परेशान हो जाता है, लेकिन उस वक्त उसे कुछ नहीं कहता। जब एडा और मारिया एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर रहे थे, Ingvar घर पे पेंट कर रहा था। उस वक्त पीटर घर पर आकर एडा और मारिया को खेलते हुए देखता है। जब Ingvar घर के अंदर आता है तब पीटर एडा के बारे में अपनी नाराजगी जाहिर करता है, लेकिन Ingvar उसकी बातों को अनसुना कर देता है क्योंकि वो एडा की वजह से बहुत खुश है। रात में मारिया एडा को लाती है पीटर और Ingvar को गुड नाइट बोलने के लिए। तभी पीटर Ingvar से एडा के बारे में बात करने की कोशिश करता है, लेकिन Ingvar उसे रोकता है क्योंकि उसे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। Ingvar पीटर से कहता है कि तुमको जितने दिन यहाँ रहना है रह लो, पर इस मामले में बिल्कुल टांग मत अड़ाना। मारिया पीटर से खुश नहीं है, इसलिए Ingvar से पूछती है कि पीटर कितने दिन ठहरने वाला है, लेकिन Ingvar को पता है कि पीटर यहाँ कुछ दिन रहेगा क्योंकि पीटर बीच बीच में उनके यहाँ आता है अपने कर्जदारों से छुपने के लिए। अगले दिन सुबह वो खेत पर आलू बोते हैं और उनका कुत्ता एडा के पास रहता है, लेकिन एडा कुत्ते को डराकर भगा देती है। वो काम से ब्रेक लेते हैं, तब पीटर मारिया के साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन मारिया उसे चुप करा देती है। फिर पीटर कहता है कि उन्होंने एक जानवर को अपने घर में जगह दी है, लेकिन मारिया पीटर की बातों पर इतना ध्यान नहीं देती क्योंकि ये मैटर उनका फैमिली मैटर है। अगले दिन सुबह Ingvar पीटर को जगाता है साफ सफाई करने के लिए। सफाई करते वक्त पीटर को उसके पुराने ड्रम्स मिलते हैं और पीटर खुशी खुशी उन्हें बजाना शुरू कर देता है। एडा को ये पसंद आता है, लेकिन पीटर एडा को पसंद नहीं करता। पीटर एडा का मजाक उड़ाता है उसे भेड़ की तरह खाना खिलाकर, लेकिन तभी वहाँ Ingvar आता है और पीटर को बहुत डांटता है। एक रात जब मारिया और Ingvar सो रहे थे तब बिना उनको बताए पीटर एडा को लेकर वॉक पर चला जाता है और वो एडा को शूट करने की कोशिश करता है, लेकिन एडा के मासूम चेहरे को देखकर पीटर ऐसा नहीं कर पाता। कुछ देर बाद मारिया जाग जाती है और एडा को पास नहीं देखती तो परेशान हो जाती है और पूरे घर में एडा को ढूंढती है, लेकिन फिर देखती है कि एडा पीटर की बाहों में सोई हुई है। मारिया महसूस करती है कि पीटर ने एडा को स्वीकार कर लिया है। मारिया कब्रिस्तान जाती है और पता चलता है कि उसका और Ingvar का एक बच्चा था जिसका नाम भी एडा था और शिप के बच्चे का नाम इसीलिए उन्होंने एडा रखा। एडा को कहानियां सुनाते वक्त Ingvar अपनी मरी हुई बेटी को याद करता है और दुखी हो जाता है। तब मारिया वहां आकर उसे संभालती है। पीटर को एडा अच्छी लगने लगी है और कभी-कभी एडा को वो अपने साथ घुमाने ले जाता है। एडा और पीटर को साथ देखकर Ingvar और मारिया बहुत खुश होते हैं। एडा के साथ फिशिंग करते वक्त पीटर उसके और Ingvar के बचपन के बारे में एडा को बताता है। जब वो घर वापस आ रहे थे तब ट्रैक्टर बीच रास्ते में खराब हो जाता है। पीटर ट्रैक्टर को ठीक नहीं कर पाता और वो दोनों चलकर वापस आते हैं और ट्रैक्टर को वहीं छोड़ देते हैं। डिनर करने के बाद वो सब गेम देखते हैं, लेकिन दुखी हो जाते हैं क्योंकि उनकी पसंद वाली टीम हार जाती है।
सबको दुखी देखकर मारिया पीटर का एक पुराना म्यूजिक वीडियो लगाती है। इससे सबका मूड चेंज हो जाता है और वो सब डांस करने लगते हैं। वो सब इंजॉय करने लगते हैं और शराब पीना शुरू कर देते हैं। और एडा तब घर के बाहर चली जाती है और अपने बायोलॉजिकल फादर को देखती है। वो शॉक हो जाती है क्योंकि एडा बिल्कुल अपने बायोलॉजिकल फादर की तरह दिखती है, मारिया और Ingvar की तरह नहीं। घर पे Ingvar पिया हुआ होता है और फ्लोर पे गिर जाता है। पीटर Ingvar को बेड पर ले जाता है और एडा वहां Ingvar के साथ सोती है। Ingvar को जल्दी ही नींद आ जाती है लेकिन एडा नहीं सो पाती, ये सोचकर कि उसने बाहर क्या देखा। पीटर किचन में आकर मारिया के साथ फिर से फ्लर्ट करने की कोशिश करता है लेकिन मारिया उसे रोक देती है। ये देखकर पीटर मारिया को ब्लैकमेल करता है, ये कहकर कि पीटर एडा को बता देगा कि मारिया ने एडा की माँ को मारा है। ये सुनकर मारिया ऐसा बिहेव करती है जैसे पीटर की बात मान गई हो, लेकिन फिर पीटर को एक क्लोजेट में लॉक कर देती है। पीटर मारिया को बुलाता रहता है और दरवाजा खटखटाता रहता है, लेकिन मारिया उसे अनदेखा कर देती है और दरवाजा नहीं खोलती। अगले दिन सुबह मारिया पीटर को जगाती है और घर से जाने के लिए कहती है। जब मारिया पीटर को छोड़ने जाती है तब Ingvar जागता है और उन्हें घर में ढूंढता है और एडा Ingvar को ब्रेकफास्ट में मदद करती है। बस स्टॉप पर पीटर को छोड़ते वक्त मारिया कहती है कि एडा उनके लिए एक गिफ्ट है जो उनको फिर से जीना सिखा रही है। मारिया पीटर को पैसे देती है उसके खर्चे के लिए और पीटर को गुड बाय बोलती है और पीटर बस से शहर के लिए निकल जाता है। इस दौरान Ingvar एडा को साथ लेकर ट्रैक्टर ठीक करने जाता है और एडा से पूछता है कि अगर एडा कभी घर का रास्ता भूल जाए तो वो कैसे घर पर लौटेगी। Ingvar ट्रैक्टर ठीक नहीं कर पाता तो एडा के साथ घर की तरफ आता है। मारिया खुशी से घर लौटती है ये सोचकर कि अब एडा के साथ वो खुशी से रह पाएंगे। घर आने पर मारिया एडा और Ingvar को ढूंढती है लेकिन वो नहीं मिलते। फिर मारिया एक गन शॉट की आवाज सुनती है और Ingvar को ढूंढने चली जाती है। हाइब्रिड क्रिएचर जो एडा का बायोलॉजिकल फादर है, Ingvar के कुत्ते को गोली मार देता है और फिर Ingvar को भी एडा के सामने ही गोली मार देता है। एडा Ingvar के बगल में सोती है लेकिन वो क्रिएचर एडा को उठा लेता है, लेकिन एडा Ingvar को अकेला छोड़ना नहीं चाहती थी। एडा बार बार Ingvar की तरफ देखती है लेकिन एडा का बायोलॉजिकल फादर उसे वहां से ले जाता है और Ingvar बस उन्हें देखता रहता है। फिर मारिया Ingvar को बहुत जख्मी हालत में पाती है। मारिया उसे उठाती है लेकिन Ingvar उसकी बाहों में दम तोड़ देता है। इसके बाद मारिया बहुत रोती है और निराश होकर आंखें बंद कर लेती है और movie यहीं खत्म हो जाती है। तो कैसी लगी आपको ये movie, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और इस तरह के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।